So hello guys, welcome back to the channel. तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमारे घर का जो CEILING FAN होता है उसमें जो Capacitor लगा होता है तो उसकी प्रॉपर वैल्यू हम कैसे डिसाइड करें, kaise choose kare प्रॉपर वैल्यू। जैसे कि मार्केट में आप जैसे स्क्रीन पर देख रहे हो, ये 2.5 माइक्रोफैरेड, 3.15 माइक्रोफैरेड, 4 माइक्रोफैरेड, इतने सारे Capacitors है। तो हमारे फ़ैन के लिए सही Capacitor कौन सा है, कैसे हम मतलब डिसाइड करें। तो देखो, एक बात बताना चाहूँगा। सबसे पहली चीज़, अगर आप ये वीडियो अगर कोई नॉन टेक्निकल पर्सन देख रहा है तो उनके लिए बताना चाहूँगा, अगर आपको Capacitor रिप्लेस करना है, उसके ऊपर मैंने एक वीडियो दी है, तो एक आप आई बटन में आप देख सकते हो वो वीडियो। तो उनको मैं एक सजेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप Capacitor रिप्लेस कर रहे हो तो पुराना वाला Capacitor जो है उसको आप उस पर एक देख लो, उस पर एक वैल्यू लिखी होगी, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो अभी यहाँ पे, तो ऐसे कुछ मतलब लिखा होगा 2.5 मतलब ये, तो ये वैल्यू आप जस्ट मार्केट से सेम Capacitor लेके आओ और Capacitor रिप्लेस करो। दूसरी बात, अब हम पॉइंट पे आते हैं। अगर फ़ैन में Capacitor है नहीं, मतलब कहीं निकला हुआ है या फिर जल गया है या कुछ भी इशू हुआ है उसके साथ, अब हमें डिसाइड करना है कि एग्जैक्टली हम कौन सा Capacitor फ़ैन में लगाएँ। तो गाइज उसके लिए मैं आपको बताना चाहूँगा, एक फॉर्मूला है हमारे पास, उसके ज़रिए हम डिसाइड कर सकते हैं कि हमारे फ़ैन में हम कौन सा Capacitor लगाएं। तो बहुत ही आसान है, आप एक स्क्रीन पर एक बार आप देख लो। यहाँ पे एक मेरा फ़ैन है जो कि 73 वॉट का है, आप यहाँ पे लिखा हुआ है। तो आपके घर में भी ऐसे कुछ फ़ैन पे कुछ डेटा लिखा होगा, अगर फ़ैन पे नहीं होगा तो बॉक्स पे लिखा होगा, मतलब आपका फ़ैन कितने वॉट का है आपको सबसे पहले ये पता करना है। वो पता होने के बाद आपके लिए सारी चीज़ें बहुत ही आसान हो जाएगी। तो अभी हमें पता चल गया, जैसे कि मैं मेरा एग्जांपल ले लेता हूँ कि मेरा फ़ैन जो है वो 73 वॉट का है, ठीक है, 73 वॉट का फ़ैन है मेरा। अब हम क्या करते हैं, थोड़ा फॉर्मूला को समझते हैं, बहुत ही आसान है, आप टेक्निकल हो नॉन टेक्निकल हो कुछ भी डिफिकल्ट नहीं, बहुत आसानी से आप इसे सॉल्व कर सकते हो, कुछ करना नहीं है। जैसे हम टेंथ में जो मल्टीप्लिकेशन और डिवाइड करना सीख लिए, वही करना है बस यहाँ पे। तो देखो, जैसे कि अब यहाँ पे पी, पी मतलब पावर, पावर जैसे कि 73 पावर, जो पावर है फ़ैन की, उसको हम मतलब वॉट में, मतलब पावर को हम वॉट में कैलकुलेट करते हैं। तो मेरा जो है वो 73 वॉट का फ़ैन है। उसके बाद ये है इफिशियंसी, तो हम इसको 80 लिख देंगे और मल्टीप्लाई करेंगे 1000 से। फिर उसके बाद डिवाइड करेंगे वोल्टेज का स्क्वायर, मतलब वोल्टेज जो हमारे घर में आ रहा है, जैसे कि अब मैं मुंबई में रहता हूँ तो यहाँ पे 220 वोल्ट रिलायंस से एकदम प्रॉपर वोल्टेज आ जाता है। तो आप आपके घर में कितना वोल्टेज आ रहा है एक बार मल्टीमीटर से चेक कर सकते हैं, या फिर अगर आप ये मीटर देख रहे हो इस पर भी घर में मतलब कितना वोल्टेज आ रहा है आप इससे भी हमें पता चलता है, मतलब उसके डिस्प्ले पे वो रीडिंग आ जाती है।
तो वोल्टेज पता कर लो एक बार। तो वोल्टेज एक कॉमन, मैं जस्ट मेरा एग्जांपल ले रहा हूँ, 220 मेरे यहाँ पे वोल्टेज आ जाता है और जो फ्रीक्वेंसी है वो हमारे इंडिया की स्टैंडर्ड फ्रीक्वेंसी है 50 हर्ट्स। ओके, तो अब मैं ये फॉर्मूला में मेरी जो वैल्यूज़ है ये मैं फॉर्मूला में डालता हूँ। जैसे कि पावर है मेरी मतलब 73 वॉट, वो मैंने लिख लिया, इफिशियंसी जो 80 लिखनी है मल्टीप्लाई 1000 से किया है। फिर उसके बाद जो वोल्टेज है मेरे यहाँ पे 220 वोल्ट आता है, उसका स्क्वायर कर लिया मैंने इंटू फिफ्टी हर्ट्ज जो हमारी कॉमन है, मतलब इंडिया की फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज है। अब मैं इसका जस्ट पहले मल्टी मल्टीप्लाई कर लेता हूँ। तो सबसे पहले हम करेंगे 73 into eighty into thousand equal to आया five eight four zero. अब हम करेंगे two twenty into two twenty into fifty. तो अब हमने इस ये मल्टीप्लिकेशन कर लिया, मल्टीप्लिकेशन कर लिया तो हमारी ये वैल्यू आ गई। अब भी मैं करता हूँ ये ज़ीरो ज़ीरो कट कर देता हूँ, ज़ीरो कट, ये भी ज़ीरो कट, ये भी ज़ीरो कट। तो अब बचा है हमारे पास इतना value five eight four divide by two four two. तो जैसे कि आप देख रहे हो कैलकुलेटर में ये वैल्यू हमारी आ गई है कुछ two point four one, okay, two point four one microfarad. तो अभी देखो जैसे हमारा जो आंसर आया है 2.41 माइक्रोफैरेड, तो 2.41 ऐसा मतलब कोई ऑड वैल्यू Capacitor मार्केट में अवेलेबल नहीं होता है। तो अभी ये तीन Capacitor में से जैसे 2.5, 3.15 और 4 माइक्रोफैरेड, तो इसके ये तीनों में से नियर बाय Capacitor हमारा है 2.5 माइक्रोफैरेड। तो हम क्या करेंगे इसकी जगह मतलब ये वैल्यू के जगह पे हम क्या करेंगे 2.5 माइक्रोफैरेड का Capacitor हम हमारे फ़ैन में लगा लेंगे। तो गाइज़ आशा करता हूँ मतलब आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी। अगर फिर भी कुछ डाउट है तो कमेंट कीजिए, मैं उसका रिप्लाई करूँगा। और अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो लाइक कीजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thanks for watching.